असलाम आलेकूम वीवर्स तो कैसे हैं आप सब लोग अभी मैंने कुछ टाइम पहले एक शॉट वीडियो डाली थी टॉप फ्लोर की और उसकी काफी डिमांड थी सर के इसकी फुल वीडियो कब आएगी मुझे वक्त नहीं मिल पा रहा था इसकी पूरी वीडियो बनाने का त नहीं फिफ फ्लोर पे भी वन बीच का बहुत शांदार फ्लैट बना रखा है और उसके उपर भी एक स्टोर रूम है एल शेप का ये फ्लैट है सतर बहत्तर गज़ में टू बीच का नीचे फ्लैट है जिसमें दो बेडरूम फ्रंट पे आ रहे हैं अटैच एक डबलू सी दिया हुआ है और एक common toilet bathroom दोनों रूम से और drying room को cover कर रहा है kitchen में भी woodwork हुआ हुआ है और इसके उपर fourth floor पे एक penthouse type का बहुत प्यारा फ्लैट बना हुआ है decent सा और car parking के साथ है L ship का फ्लैट है location connectivity वीडियो को end में बताऊंगा तो चले हम फ्लैट का पूरा वीडियो देखत है तो यह फ्लैट की drying room वाला portion है और यह first bedroom है और यह drying room का portion है और यह balcony का portion ने इसी के साथ attached washroom भी दिया हुआ है यह bedroom का size है spacious size है और front वाला जो room है तक्रीबन 12-12 के हैं और drying room भी तक्रीबन 12-16-17 का है comment wallet bathroom भी दिया हुआ है यह हमारे पास old pictures हैं वहां की fourth floor की क्योंकि थोड़ा सा नीचे लोग थे इस वज़े से इसकी proper video बना नहीं पाया washroom भी काफी spacious है यह WC दिया हुआ है जो drying room से attached है बालकिनी में है और यह हमारे kitchen का size है तक्रीबन अभी आप उपर वाले room से अंदाजा लगा सकते हैं कि कितने बाई कितने के room है उपर की proper video है यहां से हमारी top floor के entry start होती है जो fifth floor का portion है यह गुसे ही काफी spacious drying room है और आप देख सकते हैं यह 1bh का ही बनाया उपर क्योंकि नीचे 2bh का है उपर 1bh का ही बनाया और जो bedroom का size यही यही वाला size नीचे भी दिया हुआ है और तक्रीबन बारा बारा का है bedroom बैड लगाने के बाद भी बहुत space है आप देख सकते हैं और यह वाला kitchen का size जो यह है exact नीचे kitchen का size है यह common washroom यह आप देख सकते हैं ऐसी वाश्रूम नीचे भी दिया हुआ है यह यह kitchen है नीचे का भी size का भी almost यही same size है यह नीचे वाला जो bedroom है उसका यह उपर यह open area दिया हुआ है आप देख सकते हैं और इधर ही से प्लाइच से हम terrace पर भी अपनी separate terrace पर जा सकते हैं और इसके उपर भी शांदार space है और यहां पर यह पूरी terrace मिल रही है आपको और एक ऐख शंदार स्टोर्रूम भी बना हुआ तो यह पूरा टथप विई आप देख सकते हैं है और यहां बेख के स्टोरून भी बना हुआ है और वियो बहुत प्यारा है फ्लैट का और अभी मैं आपको उपर से दिखाता हूँ यह उपर तो उमीद करता हूँ कि आपको यह फ्लैट बहुत ही बसंद आया होगा बहुत ही रिमिजबल प्राइज है छोफ्लोर प्लस फिफ्फ रो एक मिटर है कार पारकिंग के साथ है नेयर तयमजिद के नेयर अरबाउट है लशभी tark की में है एक्जेक्ट नहीं बता सकता क्योंकि मुझे मेरे कोई याद नहीं आ रहा है वो कितनी घज में वो मुझे को बताया था उन रहते हैं तो फिलाल अभी आप 70-72 घज मान ले और कार पार्किंग के साथ है विदाउट लिफ्ट है नेर तयव मज़ित के पास है आस्किंग प्राइस 60 लाक रुपे है अगर आपको यह फ्लैट पसंद आ रहा है विजिट करना चाहते हैं तो आप हमारे दियो नंबर पर कॉंटक करके इसका विजिट टाइम ले सकते हैं इसी करना पाइम है और में आपको कॉंट क के सकते हैं न पहुत